जय हिंद दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है 14 FEBRUARY 2021 और 14 FEBRUARY 2021 से जितने भी currentaffairs के क्वेश्चन हैं जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के हैं उसको आज हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस इस currentaffairs का अगर आप PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे आपको सारे दिन का PDF हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा। और दोस्तों इस एपिसोड के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो प्रश्न रखा है जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है, तो लास्ट तक बने रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन का अगला महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन का महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं अजय माथुर। ठीक है, ए ऑप्शन इसका सही हो गया, अजय माथुर जी। इमेज में देख सकते हैं यही है अजय माथुर। ऊर्जा और अनुसंधान संस्थान के प्रमुख अजय माथुर को अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन के अगले महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। अब चलिए अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का नाम आया है, यानी इंटरनेशनल सोलर अलायंस, तो इसके बारे में जानते हैं। तो इसका पूरा नाम है international agency for solar technologies and applications, ठीक है, जिसको शॉर्ट में I N S T A कहा जाता है। सौर ऊर्जा पर आधारित 121 देशों का एक सहयोग संगठन है जिसका शुभारंभ भारत और फ्रांस द्वारा 30 नवंबर 2015 को पेरिस में किया गया। यह भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा की गई पहल का परिणाम है जिसका घोषणा उन्होंने सर्वप्रथम लंदन के वेम्बली स्टेडियम में अपने उद्घोषणा के दौरान किया था। यह संगठन कर्क और मकर रेखा के बीच स्थित राष्ट्रों को एक मंच पर लाएगा। ऐसे राष्ट्रों में धूप की उपलब्धता बहुत है। इस संगठन में ये सभी देश सौर ऊर्जा के क्षेत्र में मिलकर काम करेंगे। इस प्रयास को वैश्विक स्तर पर ऊर्जा परिदृश्य से परिदृश्य में एक बड़े बदलाव के रूप में देखा जा रहा है। इस संगठन का अंतरिम सचिवालय राष्ट्रीय और सौर ऊर्जा संस्थान ग्वाल पहाड़ी गुड़गांव में बनाया गया है, यानी आई मतलब इंडियन सोलर अलायंस का जो मुख्यालय यह गुड़गांव में है और इसका उद्घाटन 25 JANUARY 2016 को किया गया था। ठीक है, और 25 JANUARY 2016 को भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और फ्रांस के राष्ट्रपति श्री फ्रांसवा ओलांद ने संयुक्त रूप से अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन मुख्यालय की आधारशिला रखी थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में तिरानवीं ऑस्कर पुरस्कार के लिए किस भारतीय फिल्म को नामित किया गया है? तो उस फिल्म का नाम है बिट्टू। ठीक है, बी ऑप्शन इसका सही हो गया। भारतीय लघु फिल्म बिट्टू को तिरानवीं ऑस्कर पुरस्कार के लिए लाइव एक्शन शॉर्ट फिल्म श्रेणी के तहत शीर्ष 10 फिल्मों में सूचीबद्ध किया गया है। इस फिल्म के निर्माता श्रेया और निर्देशक करिश्मा देव दुबे हैं।
अगला प्रश्न है, हाल ही में जम्मू कश्मीर ने बाढ़ पूर्वानुमान पर सहयोग, सहयोगी परियोजना के लिए किसके साथ हाथ मिलाया है? तो UK space agency, C option इसका सही हो गया। जम्मू कश्मीर में पृथ्वी अवलोकन आधारित सूचना का उपयोग करके बाढ़ पूर्वानुमान पर सहयोगी परियोजनाओं के लिए यूके स्पेस एजेंसी के कार्यक्रम के साथ हाथ मिलाया है। National space innovation programme UK space agency का एजेंसी द्वारा स्थापित एक नया कार्यक्रम है जो यूके संगठनों और अंतर्राष्ट्रीय भागीदारों के बीच सहयोगी परियोजनाओं का समर्थन करता है। अगला प्रश्न है, हाल ही में मणिपुर उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो मणिपुर उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किए गए हैं पुलगोरू वेंकट संजय कुमार, ठीक है, डी ऑप्शन इसका सही हो गया। इनको शॉर्ट में पीवी संजय कुमार भी बोला जाता है, इमेज में आप लोग देख सकते हैं। और पीवी संजय कुमार वर्तमान में पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। और पुष्पा वीरेंद्र गनेदीवाला को मुंबई उच्च न्यायालय का अतिरिक्त न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। अब दोस्तों नाम आया है मणिपुर का, ठीक है, तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। और भारत के मैप पे मणिपुर का लोकेशन आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। मणिपुर राज्य है दोस्तों, देखिए नागालैंड, असम और उसके बाद मिजोरम से सटा हुआ है। और दोस्तों साथ ही मणिपुर के बगल में जो है, ठीक है, ये क्षेत्र जो है यह म्यांमार का है। तो मणिपुर राज्य जो है म्यांमार के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी बनाता है। अब चलिए मणिपुर के बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। तो मणिपुर का राजधानी इम्फाल है, मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह है, राज्यपाल है नजमा हेपतुल्ला। मणिपुर को देश की आर्किड बास्केट कहा जाता है। यहाँ आर्किड पुष्प की 500 से अधिक प्रजातियां पाई जाती है। शिरोई लिली नामक फूल जो है पूरे विश्व में केवल मणिपुर में ही पाया जाता है। इम्फाल जो है यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस आजाद हिंद की सेना लेकर इम्फाल के रास्ते भारत में प्रवेश किए थे। लोकतक झील पूर्वोत्तर का सबसे बड़ा झील है। इस पर कीबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान है जो कि तैरता हुआ एक उद्यान है। अगला प्रश्न है, हाल ही में turn around India 2020 surmounting past legacy नामक पुस्तक का विमोचन किया गया है। इसके लेखक कौन है? तो पुस्तक का नाम है turn around India 2020 surmounting past legacy. इस पुस्तक के लेखक है आरपी गुप्ता। बी ऑप्शन सही हो गया। और इस पुस्तक का विमोचन जुएल ओराम के द्वारा किया गया है, ठीक है। अब पुस्तक का नाम आया तो इससे जुड़े कुछ करंट देख लेते हैं। तो हाल ही में अनफिनिश्ड अ मेमोयर नामक पुस्तक का विमोचन किया गया है जो कि प्रियंका चोपड़ा का आत्मकथा है। इसका विमोचन प्रियंका चोपड़ा के द्वारा ही किया गया है और इस पुस्तक को पेंगुइन रैंडम हाउस के द्वारा जारी किया गया है। हाल ही में आई पुस्तक the Commonwealth of cricket a life long love affair with the most subtle and sophisticated game known to humankind और इसके लेखक है रामचंद्र गुहा।
हाल ही में पुस्तक big billion startup untold Flipkart story को Gaza capital business book prize 2020 से सम्मानित किया गया है और इसके लेखक हैं मिहिर दलाल। अगला प्रश्न है, हाल ही में कांग्रेस ने राज्यसभा में विपक्ष के नए नेता के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो कांग्रेस ने राज्यसभा में विपक्ष के नए नेता के रूप में नियुक्त किया है मल्लिकार्जुन खड़गे को, ठीक है, डी ऑप्शन सही हो गया। इमेज में देख सकते हैं यही है मल्लिकार्जुन खड़गे। मल्लिकार्जुन खड़गे गुलाम नबी आजाद का स्थान लेंगे, जिनका कार्यकाल 15 फरवरी 2021 को समाप्त हो रहा है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसके द्वारा अनमोल भारत कार्यक्रम की शुरुआत की गई है? तो अनमोल भारत कार्यक्रम का शुरुआत किया गया है मास्टर कार्ड के द्वारा। ए ऑप्शन इसका सही हो गया। मास्टर कार्ड ने घरेलू वैश्विक यात्रियों को समृद्ध विरासत दिखाने के लिए अनमोल भारत कार्यक्रम, ठीक है, अनमोल भारत कार्यक्रम की शुरुआत की है। इस कार्यक्रम को दो चरणों में आयोजित किया जाएगा। प्रथम चरण में 16 लघु फिल्म फिल्में लॉन्च की जाएगी, जो पर्यटकों को पर्यटकों के लिए भारत के सबसे प्रतिष्ठित शहरों और स्थलों के कई अनूठे पहलुओं को पेश करेगी। नेक्स्ट है, हाल ही में किसके द्वारा स्वावलंबन सशक्त अभियान शुरू किया गया है? तो स्वावलंबन सशक्त अभियान जो शुरू किया गया है यह भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक, जिसको सीडीबी कहा जाता है, और साथ में महिला उद्यमी परिषद, इन दोनों के द्वारा संयुक्त रूप से किया गया है। तो सी ऑप्शन सही हो गया। भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक और भारत के महिला उद्यमी परिषद, ठीक है, इन दोनों के इन्होंने साथ मिलकर एक अभियान स्वावलंबन सशक्त शुरू किया है। यह अभियान 20 वेबिनार का एक श्रृंखला है, जिसका उद्देश्य जागरूकता पैदा करना और सरकार की स्टैंड अप इंडिया योजना को बढ़ावा देना है। स्टैंड अप इंडिया योजना का उद्देश्य एस सी एस टी कर्जदार को 10 लाख से 1 करोड़ के बीच बैंक ऋण की सुविधा प्रदान करना है। अगला प्रश्न है, हाल ही में टाटा मोटर्स ने नए सीईओ और एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो टाटा मोटर्स ने एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया है मार्क लिस्टोसेला को, ठीक है, ए ऑप्शन इसका सही हो गया, मार्क लिस्टोसेला। इमेज में आप लोग देख सकते हैं यही है मार्क लिस्टोसेला, ठीक है। और भारत की सबसे बड़ी वाहन निर्माता कंपनी टाटा मोटर्स लिमिटेड ने मार्क लिस्टोसेला को अपने भारत व्यवसाय के लिए प्रबंधक निदेशक के और मुख्य कार्यकारी अधिकारी अर्थात एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया है। वह जुलाई 2021 से अपना कार्यभार संभालेंगे। अगला प्रश्न है, हाल ही में वित्तीय साक्षरता सप्ताह का आयोजन कब से कब तक किया गया है? तो वित्तीय साक्षरता सप्ताह का आयोजन किया गया है 8 से 12 फरवरी तक, ठीक है, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने वित्तीय अनुशासन और औपचारिक संस्थानों से ऋण विषय पर वित्तीय साक्षरता सप्ताह का शुभारंभ किया है। तो यह जो वित्तीय सप्ताह साक्षरता सप्ताह था, इसका थीम था दोस्तों वित्तीय अनुशासन और औपचारिक संस्थानों से ऋण, ठीक। पांच दिवसीय इस कार्यक्रम का शुभारंभ भारतीय रिजर्व बैंक के नई दिल्ली के क्षेत्रीय निदेशक अजय कुमार ने किया। 2016 से प्रत्येक साल इसका आयोजन किया जा रहा है।
अगला प्रश्न है, हाल ही में इसरो के द्वारा किसे, किस निजी सैटेलाइट का परीक्षण किया गया है? तो दो निजी कंपनियों द्वारा सैटेलाइट बनाया गया है जिसका परीक्षण इसरो के द्वारा किया गया है, और वो दो सैटेलाइट जो है जिसका नाम है स्पेस किड्स इंडिया और पिक्सल, ठीक है। तो सी ऑप्शन सही हो गया, उपयुक्त दोनों। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने अपने 50 साल के इतिहास में पहली बार सैटेलाइट सेंटर को निजी कंपनियों के लिए खोला है। भारतीय स्टार्टअप्स के दो सैटेलाइट का इसरो ने यू आर राव सैटेलाइट केंद्र में परीक्षण किया है। यह दोनों सैटेलाइट जो है निजी कंपनी द्वारा बनाया गया है जिसका नाम है स्पेस किड्स इंडिया और पिक्सल। और सैटेलाइट से नाम आया तो चलिए सैटेलाइट से जुड़े कुछ करंट देख लेते हैं। तो हाल ही में यूएई के द्वारा लॉन्च किया गया होप प्रोब मंगल की कक्षा में प्रवेश किया है। अरब दुनिया की पहली इंटरप्लेनेटरी मिशन के तहत यूएई की होप प्रोब ने सफलतापूर्वक मंगल में मंगल की कक्षा में प्रवेश किया है, जिसे 19 जुलाई 2020 को जापान के द्वारा लॉन्च किया गया था। हाल ही में चीन का तियानवेन वन उपग्रह मंगल की कक्षा में प्रवेश किया है, जो कि चीन का पहला कृत्रिम मंगल उपग्रह था। हाल ही में नासा ने इतालवी अंतरिक्ष एजेंसी, कनाडाई अंतरिक्ष एजेंसी और जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी के साथ एक अंतर्राष्ट्रीय साझेदारी की है। नासा ने एक संभावित robot Mars ice mapping mission को आगे बढ़ाने के लिए स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट पर हस्ताक्षर किया है। हाल ही में अमेरिकी स्पेस कंपनी स्पेस एक्स के द्वारा 24 जनवरी 2021 को एक ही रॉकेट में 143 उपग्रहों को लॉन्च करके एक नया विश्व रिकॉर्ड बनाया गया है। और इस लॉन्च व्हीकल का नाम क्या था? तो फाल्कन 9, ठीक है। तो दोस्तों ये था इसका currentaffairs. चलते हैं रिवीजन के तरफ। तो रिवीजन का पहला प्रश्न था, हाल ही में VLCC Femina Miss India 2020 का खिताब किसने जीता है? तो मनासा वाराणसी, ए ऑप्शन इसका सही हो गया। दूसरा प्रश्न था, हाल ही में किस देश का तियानवेन वन उपग्रह मंगल की कक्षा में प्रवेश किया है? तो चीन का है यह, ठीक है, बी ऑप्शन इसका सही हो गया। तो पिछले एपिसोड का सही उत्तर हो गया ए और बी। आज का रिवीजन का प्रश्न है, हाल ही में अनफिनिश्ड मेमोर नामक पुस्तक का विमोचन किया गया, यह पुस्तक किसका आत्मकथा है? दूसरा प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने चंद्र नवग्रह सॉरी चंद्र नव वर्ष मनाया है? तो इस दोनों प्रश्न का उत्तर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद।